हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों यहाँ इस वीडियो में हम deflawok Tablet की बात करेंगे। तो दोस्तों deflawok Tablet वोकहार्ट कंपनी का प्रोडक्ट है और वोकहार्ट कंपनी की जो दवाएं हैं काफ़ी मार्केट में आती हैं अलग अलग नाम से अलग अलग बीमारी के लिए, और काफ़ी अच्छी कंपनी है गाइज। और इस पैक के अंदर टेन टैबलेट निकलती हैं, यानी एक स्ट्रिप के अंदर दस टैबलेट आती हैं। गाइज ये एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है। deflazacort इसका साल्ट नेम है, यानी कि जेनरिक नेम है, टैबलेट की फॉर्म में मेडिसिन है और हर एक टैबलेट सिक्स एम जी का है। तो गाइज यहाँ पर जो इसकी स्ट्रेंथ है वो सिक्स एम जी की है। अब इस टैबलेट का यूज़ क्या रहता है, यूज़ के बारे में समझ लेते हैं। तो दोस्तों ये एक स्टेरॉइड मेडिसिन है और स्टेरॉइड मेडिसिन का बॉडी के अंदर काम रहता है कि जब भी हमारी बॉडी में कोई सूजन वगैरह हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, या फिर जॉइंट पेन रहता है, Arthiritis रहती है, Arthiritis की समस्या हो जाती है, Gout वगैरह हो जाते हैं, तो इन सभी चीज़ों में ये जो मेडिसिन है वो काफ़ी अच्छा वर्क करती है सभी बीमारियों में। और अगर किसी को रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की स्वेलिंग हो रही है, मान ली ट्रैकिया वगैरह सूज गया है, स्वेलिंग हो रही है, जिसकी वजह से मरीज को गले में भारीपन हो रहा है, खांसी आ रही है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो ऐसी समस्या को भी ये ठीक करता है। तो ओवरऑल गाइज बॉडी के अंदर जहाँ भी सूजन है या पेन है, जैसे कि जॉइंट पेन है, Arthiritis है, गठिया है, Gout है, ट्रैकिया की सूजन है, तो इन सभी में इसका काफ़ी अच्छा रोल रहता है और काफ़ी अच्छे से ये वर्क करती है। तो ये इसके यूजेस हो जाते हैं। और बात कर लेते हैं अगर हम डोज की कि इसकी डोज क्या रहती है, तो दोस्तों एक स्टेरॉइड मेडिसिन है, कभी भी आपको बिना डॉक्टर की सलाह के बिल्कुल नहीं लेनी है। यहाँ पर साफ मेंशन है, प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड है। और डोज में अगर हम बात करें तो अगर कोई एडल्ट मरीज इसको लेते हैं, डॉक्टर जिनको देते हैं, तो नॉर्मली दिन में एक टैबलेट या दिन में दो टैबलेट सुबह शाम इसका सेवन करा सकते हैं। बट यहाँ पर मैं अगेन आपको यही बोलूँगा कि बिना डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल ना करें, अपनी मर्जी से ना खाएं, क्योंकि स्टेरॉइड मेडिसिन जब आप लगातार लेते हैं तो इनके साइड इफेक्ट भी काफ़ी देखने को मिलते हैं। तो ये इसके डोजेस की बात हो गई गाइस। अगर हम बात कर लें इसके साइड इफेक्ट की, किस मेडिसिन के कौन से साइड इफेक्ट हैं जो मरीज को हो सकते हैं, तो जनरली अगर किसी मरीज में साइड इफेक्ट आते हैं तो सबसे पहले उनको नोजिया या वॉमिटिंग जैसा लगेगा, ऐसी फीलिंग आएगी कि उनको उल्टी मितली हो रही है। इसके अलावा एब्डोमिन क्रैम्प हो सकते हैं, पेट में ऐंठन मरोड़न चल सकती है, और जो स्टूल है वो मरीज़ का ख़राब हो सकता है, जैसा कि उसको डायरिया जैसी कंडीशन लग सकती है, पतला स्टूल आ सकता है, स्टूल जो है काफ़ी लूज़ हो जाएगा। तो ऐसे कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं जो मरीज़ को आ सकते हैं। और गाइज अगर ऐसा होता है तो उस कंडीशन में आप इसको तुरंत रोक दें मेडिसिन को, डॉक्टर को बताएं और फर्दर जिस तरह से आपके डॉक्टर एडवाइस करते हैं उस तरह से आगे मेडिकेशन करें।
नेक्स्ट गाइज बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन की। तो आप देख सकते हैं हर एक अनकोटेड टैबलेट, अनकोटेड और कोटेड का मैंने वीडियो आपको दिया हुआ है चैनल पर। तो अनकोटेड यानी कि ऐसे टैबलेट जिन पर से कोई कोटिंग नहीं की गई है, तो अगर कोटिंग है तो दैट मीन्स कोटिंग टैबलेट कहलाते हैं, और अगर नहीं है तो अनकोटिंग टैबलेट। तो ऐसे टैबलेट जो कि अनकोटेड हैं इनके अंदर deflazacort सिक्स एम जी रहता है, यानी कि छः एम जी की मात्रा में मेडिसिन रहती है। साथ ही एक्सिपिएंट्स मिलाए जाते हैं ताकि इसको टैबलेट की फॉर्म में बनाया जा सके और जो है इसके साथ ऐड किए जाते हैं। तो ये इसका कंपोजिशन रहता है। और यहाँ पर इंडिकेशन है कि हमेशा फिजिशियन की सलाह से लें, बच्चों से इस मेडिसिन को दूर रखें। और यहाँ पर आप देख सकते हैं शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, रेड स्ट्रिप मेंशन है सामने से। तो इसका सीधा सीधा मतलब है कि खुद से बिल्कुल ना लें, डॉक्टर को दिखा के लें, वरना आपको जो है सीरियस साइड इफेक्ट या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। गाइस वोकहार्ट कंपनी का प्रोडक्ट है। तो ये थी इस टैबलेट की जानकारी। और यहाँ पर वीडियो के लास्ट में देख लेते हैं इसका एमआरपी। तो ये जो टेन टैबलेट हैं आपको 191 में मिल जाते हैं और 2024 तक इसकी एक्सपायरी रहती है, दिसंबर तक, दिसंबर 2024 तक ये दवा ख़राब नहीं होती है, इसको ईजिली यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ ये थी आज की इस वीडियो में deflawok Tablet के बारे में एक जानकारी वीडियो। मुझे उम्मीद है आपको जरूर पसंद आएगा। तो इन्हीं विशेष के साथ आप सेफ और हैप्पी रहें। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। जय हिंद।